Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे दी Power Stock की, द पावर शेयर, जिसके पास है पूरे India का Control, पूरे India की पावर का Control. आपको यार कौन सा ये स्टॉक है? देखिए लास्ट वीडियो में हम, हमने बात करी थी एनर्जी एक्सचेंज की, जहाँ पे पावर यानी कि एनर्जी, इलेक्ट्रिसिटी, उस वो एक्सचेंज, उसका जो मेजर एक्सचेंज है उसके बारे में बात करी थी, आई एक्स मोनोपोली वाला स्टॉक। आज हम बात करने वाले हैं the power share. Government of India के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये स्टॉक, और मैं कहूँगा not only government of India बल्कि ये कंपनी हर इंडियन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बिना पावर आपके घर में पहुँचाए कुछ नहीं हो सकता और ये कंपनी काम ही वो कर रही है। तो चलिए डिटेल में समझते हैं। और गर्मियाँ आते ही पावर की बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ जाती है, और यहाँ पे जो पावर की डिमांड बढ़ जाती है तो जो पावर सप्लाई करने वाले प्लेयर्स हैं, सप्लाई करने वाली लाइंस हैं, वो और भी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो डिटेल में समझते हैं स्टॉक को। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए ये सीरीज आपके सामने रेडी है, बस आपको ज्वाइन करनी है, ज्वाइन कीजिए। और मैं कहूँगा वीकेंड का इस्तेमाल कीजिए सीखने में, सीखते रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए। प्रैक्टिस करने के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज आपको हम रेगुलर बेसिस पे शेयर करते रहते हैं। अब आते हैं पावर। आपने अक्सर इस तरीके से लाइंस ज़रूर देखी होंगी अपने घरों के आसपास, खेतों के आसपास, दूर दूर ये लाइंस आपने देखी होंगी। देखिए हर जगह पे ये लाइंस आपको देखने को मिल जाएंगी और इस तरीके की फैसिलिटीज़ जो ग्रिड्स हैं वो भी आपने देखे होंगे। तो आप देखिए ये Power Grid इन सब चीज़ों को मैनेज करता है पूरे देश में, चाहे वो मैं कहूँगा आपके आसपास के ग्रिड हों, ट्रांसमिशन लाइंस हों। ये देखिए पूरी की पूरी ये कंपनी एक है, लेकिन इसके सब्सिडरीज अनेक हैं। हर मैं कहूँगा स्टेट में, बहुत सारे स्टेट्स में आप देखोगे इस तरीके से, और स्टेट्स, डिस्ट्रिक्ट्स, ये ग्रिड्स आप देखते हो सब कनेक्टेड होते हैं। और यही एक जगह से, मान लो एक जगह पे एक स्टेट में पावर बहुत ज़्यादा जनरेट हो रही है, दूसरी जगह पे पावर जनरेशन के सोर्सेज नहीं है, कम है, तो वहाँ सप्लाई करना। इसी तरीके से एग्जांपल लेके चलते हैं। आप देखो हाइड्रो पावर प्लांट्स कहाँ पे है सबसे ज़्यादा, देखोगे हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है। यहाँ पे नदियों को रोक के डैम बनाए जाते हैं, बांध बना के, वो बांध बना के वहाँ से पावर जनरेट की जाती है, फिर उसको सप्लाई किया जाता है। इसी तरीके से आप देखोगे कि वही सोलर पावर सबसे ज़्यादा कहाँ पे आप देखोगे, राजस्थान, तमिलनाडु, गुजरात, महाराष्ट्र, मेजर जो है मैं कहूँगा स्टेट्स हैं जहाँ पे सोलर पावर जनरेट की जाती है। इसी तरीके से जब डिमांड, देखिए सर्दियों में सोलर पावर कम जनरेट होती है तो वहाँ पे डिमांड होती है, तो ये हाइड्रो पावर वाली डिमांड फुलफिल कर लेते हैं। तो इसी तरीके से पूरे नेशंस को पावर का सप्लाई करना, उन ग्रिड को मेंटेन करना, ये सब काम है Power Grid का। Power Grid corporation of India stock को काफ़ी हल्के में लेते होंगे, क्योंकि ये स्टॉक प्रॉफिट सरकार को बहुत प्रॉफिट कमा के देता है। एक लाख साठ हज़ार करोड़ का हो चुका है मार्केट कैपिटलाइजेशन, लेकिन अभी भी पीई रेशियो दस का है, मतलब हर दो सौ इकतीस रुपये पे आपको इक्कीस रुपये कमा के दे रहा है। जरा सोचिए कितना बढ़िया है और डिविडेंड में भी खूब बांटता है। आप कहोगे यार ये तो बहुत ही बढ़िया कंपनी है, बहुत ही अच्छी चीज़ है, इतने बड़े मार्केट कैपिटलाइजेशन की अगर आप इसके रेवेन्यू को देखिए तो साल दर साल बढ़ता जा रहा है। 2011 में 8000 करोड़ का रेवेन्यू था जो कि बढ़ते 10 गया, 10 से 15 गया, 15 से 20 हुआ, 20 से 25 हुआ, 25 से 30, 30 से 35, 35 से 40, देखिए अब 45 की ओर जा रहा है। रेवेन्यू हज़ारों करोड़ों की तादाद से बढ़ रहा है, तो प्रॉफिटेबिलिटी भी आप देखिए छब्बीस सौ करोड़, तैंतीस सौ करोड़, देखिए पैंतालीस सौ करोड़, पाँच हज़ार करोड़, छः सात आठ दस ग्यारह बारह सोलह, देखिए सोलह हज़ार करोड़ का प्रॉफिट। प्रॉफिटेबिलिटी भी है, रेवेन्यू भी है, कंसिस्टेंसी है। अगर इस स्टॉक के प्रॉफिटेबिलिटी इस कंपनी के रेवेन्यू में देखोगे तो कंसिस्टेंसी है। सरकार की ये कंपनी है, सरकार की ये कंपनी है तो भाई सरकार इससे डिविडेंड के रूप में पैसा लेती है, जिससे वो अपने बाकी काम चलाते रहती है। तो इसकी प्रॉफिटेबिलिटी और रेवेन्यू को देखा, लेकिन जैसा हमने आई एक्स की बात करी थी, ये स्टॉक भी हमारे रडार में आने का कारण है और इसका प्रमुख कारण है इस स्टॉक का ये चार्ट। एक बहुत ही बेहतरीन रैली आई थी 2020 दिसंबर में, जिसको 130-40 के लेवल से 240 के लेवल तक ले गई थी, लेकिन फिर से ये स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट एरिया पे कंसोलिडेट कर रहा है और यही कारणवश ये स्टॉक हमारे रडार में आया। ये देख सकते हो आप कंसोलिडेशन मंथली चार्ट पे, और आप देखिए इसी कंसोलिडेशन को छोटे फॉर्म में देखते हैं। मैं आपको वीकली चार्ट पे लेके जा रहा हूँ इसीलिए, ताकि आप रिलेट कर पाओ इस कंसोलिडेशन को और समझ पाओ। देखिए ये कंसोलिडेशन आप देख रहे हो, धीरे धीरे करके यहाँ पे एकदम फॉल आता है। फॉल आते ही ऐसा लगा, अगर आप इस वीक को देखो 205 से नीचे गिरा और अगले वीक में ऐसा लगा, ऐसा लगा कि कोई बड़ा प्लेयर बैठा था कि ये स्टॉक आए तो सही इस रेंज में, हम फिर से उठा लेंगे। वो बड़ा प्लेयर सरकारी स्टॉक्स में कौन, कौन स्टॉक में कौन होता है वो बड़ा प्लेयर, जरा सोचिए। तो एक ही बड़ा नाम है जो सरकारी स्टॉक में, सरकारी कंपनीज में जिसके पास खूब सारा पैसा है, और वो है एल I C of India. वो L I C of India है, लेकिन देखिए, और उसका वो जैसे ही देखता है कि हाँ प्राइस जो है, क्योंकि ये मैं कहूँगा ये ऐसा स्टॉक नहीं है जो आप ये सोचो कि एकदम 200 से 500 पहुँच जाए, 100 से 1000 पहुँच जाए, ऐसा स्टॉक नहीं है। यहाँ आपको कंसिस्टेंसी देखने को मिलेगी। आप ये देखिए, ये लेवल जब ये वीकली की साइकिल स्टार्ट हो रही थी, ये 150 था, धीरे धीरे करके अपना आराम से ये गया और कोई ऐसा नहीं कि एकदम फॉल हो जाए, एकदम रैली हो जाए, धीरे धीरे करके प्रोसेस चला। अब फिर से ये कंसोलिडेशन, और अब ये वॉल्यूम आप देख सकते हो, इस वॉल्यूम ने जरूर इंटरेस्टेड क्या होगा बहुत सारे लोगों को, और अगली करेक्शन में ये देखिए ये फिर से कंसोलिडेशन, अब जो है मूव स्टार्ट, क्योंकि ये स्टॉक है फ्यूचर एंड ऑप्शन ग्रुप का, तो यहाँ पे आपको जो है अपॉर्चुनिटी मिलती है। बड़े स्टॉक्स में आपके पास न केवल कैश बल्कि फ्यूचर मार्केट, ऑप्शन मार्केट, यहाँ पे भी ऑप्शन होता है कि आप उसके थ्रू भी यहाँ पे अपॉर्चुनिटी की तलाश कर सकते हो। तो ये देखिए फिलहाल आ, इस जोन को जिसको हम अभी वीकली चार्ट पे देख रहे थे, अब इसको आप क्लीन करके समझ सकते हो। इसको आप मैं कहूँगा डेली चार्ट पे भी लगा सकते हो। डेली चार्ट में बुलिश साइकिल जो स्टार्ट हो रही है, वही कारण है ये स्टॉक रडार में आने का। ये स्टॉक रडार में आने का अभी मैं कहूँ दो सौ सोलह दो सौ अठारह के आसपास का स्टॉप लॉस अवेलेबल है। देखिए मात्र बारह पॉइंट का स्टॉप लॉस है। अब बारह पॉइंट का स्टॉप लॉस है, मान लो मैं बारह सौ का रिस्क लेना चाहता हूँ तो मैं कितने शेयर खरीदूंगा? सौ share. This is position management using risk management. अगर मैं यहाँ पे हज़ार शेयर का रिस्क लेना चाहता हूँ, नॉर्मल कैश की अगर बात करूँ, हज़ार शेयर, हज़ार शेयर खरीदना चाहता हूँ, तो भाई सिंपल सी बात है भाई, इस स्टॉप लॉस के हिसाब से मेरा डिफाइंड लॉस जो है वो बारह हज़ार है। अब ये रैली आता है, मान लो मैं इनिशियल टारगेट लेके चलता हूँ दो सौ तीस से दो सौ टू फोर्टी सेवन तक, ठीक है, इनिशियल टारगेट, तो दो सौ इकतीस से टू फोर्टी सेवन मात्र, ये देखिए सोलह पॉइंट का ये गेन है और रिस्क आप देखोगे बारह पॉइंट आपको गया, ये तो वन इस टू वन का गेन मिल रहा है, बढ़िया है। ये ये छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन अगर बड़े टाइम फ्रेम वाइज देखोगे तो ये स्टॉक साइकिल जरूर बियरिश हुई थी, अब वापस बुलिश साइकिल जो है वो स्टार्ट हो रही है। अब चलते हैं और छोटे टाइम फ्रेम पे चलते हैं। मैंने आवरली चार्ट में यहाँ पे ओपन करके रखा हुआ है, तो आवरली चार्ट की अगर साइकिल को देखो, थोड़ा सा नीचे जरूर गया था, वापसी हुई है दो सौ पच्चीस साठ के पच्चीस सत्ताईस के लेवल से ये भी चीज़ें मूव करना स्टार्ट कर रहा है आवरली के साइकिल के हिसाब से भी। तो ये ओवरऑल देखिए, ये Power Grid जो स्टॉक है वो बहुत ही ज़बरदस्त मैं कहूँगा, सरकारी स्टॉक है, लेकिन आप इसमें फिर से देखिए हर स्टॉक को देखने का नज़रिया अलग होता है। इन स्टॉक से कभी भी आप ये एक्सपेक्टेशन नहीं कर सकते कि ये दो सौ से पाँच सौ पहुंच जाएंगे। जो छोटे स्टॉक होते हैं, स्मॉल कैप कैटेगरी के स्टॉक होते हैं वहाँ पे, या मिड कैप कैटेगरी के स्टॉक होते हैं, वहाँ पर आप एक्सपेक्टेशन करते हो, लेकिन ये सरकारी स्टॉक है, यहाँ पे वोलेटिलिटी इतनी ज़्यादा नहीं होती, लेकिन हाँ ये कंसिस्टेंसी वाले स्टॉक होते हैं। और ये देखिए आपको कंपनी की परफॉर्मेंस ऐसे सरकारी स्टॉक जो इतने बढ़िया प्रॉफिटेबिलिटी दिखा रहे हैं, इतने बढ़िया ग्रोथ दिखा रहे हैं, वो बहुत कम देखने को मिलेंगे। वाइंड अप करता हूँ वीडियो को और उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है। Thank you, thank you for watching the video.